नमस्कार दोस्तों, मैं हूं shivkant gautam, स्वागत करता हूं आप सभी का shudh manoranjan में। तीन बार एनकाउंटर, फिर भी जिंदा, साथ साथ गोलियां लगी। कुछ ऐसी ही कहानी है Amartya Rao उर्फ DK Rao की। इसके पीछे की कहानी क्या है, कहां से आया, कैसे बन गया? फिल्म mumbai saga का ट्रेलर इन दिनों चर्चा में है, साथ ही एक नाम चर्चा में है, नाम है Amartya Rao. John Abraham film में गैंगस्टर Amartya Rao के किरदार में नजर आएंगे। समझा जाता है कि यह किरदार असल जिंदगी में डॉन DK Rao की कहानी से प्रेरित है। DK Rao तेईस साल जेल में बिता चुका है। एक नहीं, दो नहीं, बल्कि तीन तीन बार पुलिस इनकाउंटर में जिंदा बचा है। तो आइए जानते हैं मुंबई अंडरवर्ल्ड के इस डॉन DK Rao की असली दास्तान। John Abraham, emraan hashmi, Sunil Shetty, Mumbai saga, ये ट्रेलर हमने देखा और एक और मुंबई की कहानी हमें देखने को मिलेगी जिसमें कि डॉन है, अंडरवर्ल्ड है, खून खराबा, गोलियां। sanjay gupta के डायरेक्शन में बनी ये फिल्म है। इस क्राइम फिल्म में John Abraham Amartya Rao नाम के एक गैंगस्टर की भूमिका को निभा रहे हैं। ऐसे में हर किसी की दिलचस्पी है कि आखिर ये Amartya Rao कौन है। ये दिलचस्प है कि मुंबई जहां एक और सपनों का शहर है, वहीं इसके समंदर में अंडरवर्ल्ड की ऐसी कई कहानियां दफन हैं, डूबी हैं, जिनको सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। Amartya Rao की किरदार भी कुछ ऐसा ही है। बताया जाता है कि इस कहानी की असल जिंदगी गैंगस्टर DK Rao की कहानी से बहुत ज्यादा जो है मेल है, उसी पर आधारित है। DK Rao जो पुलिस एनकाउंटर में तीन बार जिंदा बचकर आज भी जेल में बंद है। माटुंगा के चौल में जन्म हुआ था। जी हां, DK Rao, इनका जन्म माटुंगा के एक चौल में हुआ था। इनका असली नाम रवि मल्लेश वोरा है। मुंबई के माटुंगा इलाके के चौल में रवि मल्लेश वोरा का जन्म हुआ। अस्सी के दशक में जब मुंबई आधुनिकता की रेस में आगे बढ़ रही थी, तेजी से आगे जा रही थी, तभी रवि मल्लेश भी DK Rao बन रहा था। वो अंडरवर्ल्ड की दुनिया का शायद इकलौता ऐसा अपराधी होगा जिसका पुलिस ने तीन तीन बार इनकाउंटर किया और वो तीनों बार जिंदा बच गया। DK Rao छोटा राजन के लिए काम करता था। फिरौती मांगना, बैंक लूटना, हत्या, धमकी देना, ये सारे के सारे मामले उसके खिलाफ दर्ज थे। कहते हैं कि राव की जान के पीछे दाऊद भी पड़ा था। mumbai saga एक फिल्म है, इसमें देखना होगा कि इस तरीके की चीजें दिखाई जा रही है या नहीं है। पूरी आजादी है कल्पनाओं की, अब कल्पनाओं के भंवर में डुबोकर कैसे DK Rao की कहानी को दिखाया जाएगा ये देखना है। लेकिन DK Rao की जिंदगी से प्रेरणा लेकर इसका ताना बाना जो बुना गया है उसमें कौन-कौन से पहलू होंगे। जो लोग DK Rao को नहीं जानते हैं उनके लिए जानकारी काफी अहम हो जाती है कि किसी समय में आधे मुंबई पर DK Rao का राज था। लेकिन कहते हैं कि उसकी जान के पीछे खुद दाऊद इब्राहिम है। DK Rao कभी छोटा राजन का दाहिना हाथ समझा जाता था। रवि मल्लेश वोरा उर्फ DK Rao करीब तेईस साल से जेल की सलाखों के पीछे है। जुलाई दो हज़ार सोलह में वो जेल से रिहा भी हुआ था, लेकिन फिर अक्टूबर दो हज़ार सत्रह में एक बिल्डर से फिरौती मांगने के आरोप में उसे दोबारा गिरफ्तार कर लिया गया।
पुलिस पहले उसे रवि मल्लेश के नाम से ही जानती थी, लेकिन कई साल पहले लेडी सिंघम के नाम से मशहूर इंस्पेक्टर मधुला लाड के साथ एनकाउंटर में वो घायल हुआ। उस दौरान उसकी जेब से एक बैंक का फर्जी I card मिला। इसमें उसका नाम DK Rao लिखा हुआ था। तभी से अंडरवर्ल्ड में वो इसी नाम से जाना जाने लगा। इतना ही नहीं, मुंबई के एक और सुपर कॉप डी शिवानंद ने एक एनकाउंटर में राव को ढेर करने की कोशिश की थी, लेकिन कहते हैं कि सात गोलियां लगने के बावजूद भी उसकी जान बच गई। दादर में हुए इस एनकाउंटर में चार लोग मारे गए थे। DK Rao का पहला एनकाउंटर उस समय के इंस्पेक्टर अनिल महाबोले के साथ हुआ था। ये वाकया इक्यानवे या बानवे का था। महाबोले उन दिनों नागपाड़ा पुलिस स्टेशन में कार्यरत थे। छोटा राजन से अलग होकर ये खुद का गैंग जब बनाया था तब ये मुश्किलें शुरू हुई थी। बताया ये भी जाता है कि छोटा राजन के भारत डिपोर्ट किए जाने के बाद DK Rao उससे अलग हो गया। वो अब अपना खुद का गिरोह चला रहा था। लेकिन 12 अक्टूबर 2017 को जिस केस में DK Rao की गिरफ्तारी हुई है, मुंबई क्राइम ब्रांच को उसमें छोटा राजन की भूमिका भी नजर आ रही है। बिल्डर से मांगा गया था 50 लाख रुपए का हफ्ता। साल 2017 में DK Rao की गिरफ्तारी अटॉप हिल के एसआरएस से जुड़े हुए एक प्रोजेक्ट के संबंध में की गई थी। जब जुलाई 2016 में DK Rao जेल से बाहर आया तो उसने फिर से हफ्ता मांगने की गतिविधियां तेज कर दी। इसके बाद एक सोसाइटी निर्माण कर रहे बिल्डर से DK Rao ने 50 लाख रुपए का हफ्ता मांगा। बिल्डर के जो कंसल्टेंट ने धारावी पुलिस जो था वहां पर ये एफआईआर लिखवा दी, जिसके बाद उसे गिरफ्तार कर लिया गया। राजनीति में भी एंट्री लेने की बहुत कोशिशें की थी DK Rao ने। DK Rao के बारे में एक और दिलचस्प बात यही है कि पिछले दो दशकों से उसके खिलाफ दर्जनों केस हुए, वो सभी केसों में बरी भी हो गया। तभी जाकर जुलाई 2016 में उसे जेल से रिहा किया गया। बताया जाता है कि DK Rao राजनीति की दुनिया में भी कदम रखना चाहता था, लेकिन जेल और बेल के चक्कर में बात बनी ही नहीं और हमेशा DK Rao जो है वो अपनी जिंदगी की जो बड़े-बड़े टाइम था उसका वो जेल में रहा। फिल्म आ रही है mumbai saga और इस फिल्म में हमें किस तरीके से इस किरदार को उकेर के दिखाया जाएगा देखना होगा, क्योंकि हम जानते हैं कि अक्सर मुंबई के जितने भी डॉन रहे हैं, मुंबई फिल्म इंडस्ट्री उनसे बहुत प्यार करती है और उनकी एक ऐसी छवि बनाकर लेकर आती है जिससे वो हीरो बन जाते हैं। तो यहाँ पर भी एक डॉन को हीरो बनाया जाएगा। अब देखते ये हैं कि क्रिएटिव आज़ादी के नाम पर कितना खिलवाड़ यहाँ पर होगा।